हेलो दोस्तों, मस्का चस्का चैनल में आज मैं लेकर आई हूँ एक ऐसा फ़ायदा कि पेट से जुड़ी परेशानियाँ को छुटकारा कुछ ही मिनटों में पा सकते हो। यानी पाचन की समस्याओं से पाना चाहते हैं छुटकारा तो रोज पिए एक कप saunf ki chai. इस वीडियो में मैं बताऊंगी saunf का इस्तेमाल करने से क्या-क्या फ़ायदे मिलते हैं। saunf सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। पाचन और कब्ज की समस्याओं में भी saunf काफ़ी अच्छा माना जाता है। ऐसे भी saunf ki chai भी सेहत के लिए बहुत अच्छी साबित होती है। आजकल बिजी लाइफस्टाइल के चलते लोगों को खान-पान का समय काफ़ी बदल गया है, जिससे खराब पाचन की समस्या होने लगती है। इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए saunf ki chai मदद कर सकती है। आइए जान लेते हैं इसके फायदे के बारे में। saunf ki chai पाचन संबंधी समस्याओं से छुटकारा पाने में मदद करती है। saunf ki chai पीने से भी आपको गैस और सूजन को खत्म करने में मदद मिल सकती है। यह आपके पाचन तंत्र को भी ठीक रख सकता है। पेट में होने वाली जलन, एसिडिटी, गैस, पेट दर्द, डायरिया में भी saunf ki chai का सेवन बहुत फायदेमंद पहुंचाता है। यह न केवल बेहतरीन ब्लड प्यूरिफायर यानी रक्त शोधक है, बल्कि आपके लीवर और किडनी के लिए भी बहुत फायदेमंद है। ये शरीर में वसा के जमाव को कम करती है और आपको वजन को कम करने में मददगार साबित होती है। और saunf ki chai कैसे बनती है वो भी मैं आपको इस वीडियो में अभी बताऊंगी, वो भी जान लीजिए। saunf ki chai बनाने के लिए सिर्फ दो कप पानी में दो चम्मच saunf के बीज उबालें। इसमें आपको चाहे तो कुछ पुदीने के पत्ते भी मिला सकते हैं। इस पानी को दो तीन मिनट तक उबालें। चाय में स्वाद के लिए थोड़ा सा शहद मिलाएं। अगर आपके पास शहद नहीं है तो वैसे भी पी सकते हो, लेकिन चीनी और गुड़ का बिल्कुल भी इस्तेमाल न करें और ये गर्मा गर्म ही पिए। ये चाय आप एक महीने में तीन से पाँच दिन आराम से पी सकते हैं। ये रोज़ाना पीने की चाय नहीं है, अगर पी सकते हो तो थोड़ा सा पी सकते हो, यानी हाफ कप, आधा कप पी सकते हो। ज़्यादा नहीं पीना चाहिए वरना इससे हानि भी हो सकती है। ये चाय पीने से आपको कोई भी पेट की समस्या हो तो वो नहीं होगी। ये प्रयोग हमारे घर पर हम भी करते हैं, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। और वीडियो को कमेंट्स ज़रूर करें दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।